Hello guys, welcome back to Mr smart technical. अगर आपने इस थंबनेल पे क्लिक किया है तो कुछ जानने के लिए किया होगा। तो अगर आप भी Amazon Pay Later को यूज़ करते हो या फिर चाहते हो कि हम भी Amazon Pay Later को यूज़ करेंगे, तो प्लीज़ आपसे एक रिक्वेस्ट है, आप भी Amazon Pay Later को यूज़ मत करना। अगर यूज़ करो उससे पहले एक बार इस वीडियो को एंड तक देखना, क्योंकि आपको बहुत बड़ा यहाँ पे नुकसान होने वाला है। अगर आप उस नुकसान को झेल सकते हो तो ही आप Amazon Pay Later को यूज़ करना। तो वीडियो को एंड तक देखोगे तभी आपको समझ में आएगा। मैंने भी Amazon Pay Later को एक्टिवेट किया था, मेरे साथ भी ये कंडीशन हुआ है, तो मैं आपको पूरा डिटेल के साथ यहाँ पे प्रूफ के साथ दिखाऊंगा कि अगर आप भी Amazon Pay Later यूज़ करते हो तो आपके साथ क्या हो सकता है। तो वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं होने वाला, छोटा सा एक वीडियो होगा, तो एंड तक देखना और स्किप मत करना। और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर देना, और चैनल पे नहीं हो तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन कॉल पे प्रेस कर देना ताकि जब भी वीडियो डालूँ आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इसके बारे में देख लेते हैं। सो गाइज, amazon की ऐप को मैंने यहाँ पे ओपन कर लिया और ओपन करने के बाद अमेज़ॉन पे पर चलते हैं। जैसे ही अमेज़न पे पर क्लिक करेंगे तो हमारे को यहाँ पे दिखा देगा Amazon Pay Later. और Amazon Pay Later को एक्टिवेट करने के बाद आपको कौन कौन सी प्रॉब्लम यहाँ पे फेस करनी पड़ सकती है वो मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ। तो पहली प्रॉब्लम, सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है जो कि मैं आपको यहाँ पे बता दूँ, क्रेडिट स्कोर की। अगर आप Amazon Pay Later को यहाँ पे एक्टिवेट करते हो तो आपका क्रेडिट स्कोर बहुत ज़्यादा यहाँ पे गिर जाएगा। और अगर आपको पता है कि हम क्रेडिट स्कोर को बिल्ड करते हैं तो कितना ज़्यादा यहाँ पे हमें टाइम लगता है। और Amazon Pay Later को अप्लाई करने के बाद यहाँ पे हमारा क्रेडिट स्कोर इतना गिर जाता है तो वो आप देखोगे तो आपको खुद को यहाँ पे यकीन हो जाएगा। तो सबसे पहले मैं आपको वही वीडियो दिखा देता हूँ। अब अगर आपने मेरे पिछले कुछ वीडियो देखे होंगे तो आपने देखा होगा मेरा क्रेडिट स्कोर सात सौ बावन था। मैंने दो तीन वीडियो में वहाँ पे बता दिया था कि सात सौ बावन मेरा यहाँ पे क्रेडिट स्कोर है। और Cred app में हर एक महीने बाद हमारा क्रेडिट स्कोर अपडेट होता है, जो कि हर महीने की आपकी जो बिलिंग साइकिल डेट है उस डेट को अपग्रेड होता है। तो आप देख सकते हो उससे पहले हुआ था छः जून को और कल छः जुलाई को भी ये फिर से यहाँ पे रिफ्रेश करने का ऑप्शन आ गया था। तो अब हम प्ले करके देख लेते हैं कि हमारा क्रेडिट स्कोर कितना ज़्यादा यहाँ पे कम हो गया। रिफ्रेश पे क्लिक करते हैं, जैसे रिफ्रेश पे क्लिक करेंगे तो हमारा क्रेडिट स्कोर सत्तावन पॉइंट यहाँ पे गिर चुका है। आप देख सकते हो पाँच सात पॉइंट की तो यहाँ पे चल जाती है, बट यहाँ पे सत्तावन पॉइंट गिर चुका है। अगर हम इसे सही से भी यूज़ करेंगे तो सत्तावन पॉइंट को यहाँ पे इंप्रूव होने के लिए एक साल लग जाएगा। तो आप देख सकते हो कितना हार्डली तरीके से यहाँ पे चेक किया जाता है Amazon Pay Later की लिमिट देते टाइम। मेरा क्रेडिट स्कोर सत्तावन पॉइंट यहाँ पे गिर चुका है। अगर आपको भी Amazon Pay Later को अप्लाई करना है तो सबसे पहले ये देख लेना है कि कितना आपका यहाँ पे क्रेडिट स्कोर गिर सकता है। तो मैंने अप्लाई किया तो इतना यहाँ पे नुकसान हो गया, जो कि आपको पता है सत्तावन पॉइंट को यहाँ पे इंप्रूव होने के लिए समथिंग एक साल तो पक्का यहाँ पे लग जाएगा। अगर आपको अप्लाई करना है तो कर सकते हो। और इससे पहले मैंने फ्लिपकार्ट की भी यहाँ पे लिमिट को एक्टिवेट किया था, जो कि पे लेटर का लिमिट था, एक्टिवेट किया था, उसमें एक परसेंट भी यहाँ पे मेरा सिबिल डाउन नहीं हुआ था। और अमेजोन पे के कारण यहाँ पे सिबिल कितना ज़्यादा यहाँ पे डाउन हो गया है।
सो गाइज आपने देख ही लिया है कि Amazon Pay Later की लिमिट को एक्टिवेट करते हैं तो हमारा क्रेडिट स्कोर यहाँ पे कितना गिर जाता है। तो दूसरा भी हम यहाँ पे नुकसान बताने वाले हैं कि दूसरा नुकसान क्या हो सकता है। उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप एक क्रेडिट कार्ड यूजर हैं, अगर क्रेडिट कार्ड को यूज करते हैं तो और अभी तक आपने Cred app को इंस्टॉल नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा, वहाँ से अगर आप Cred app को इंस्टॉल करके और अपना क्रेडिट कार्ड ऐड करके फर्स्ट अगर सौ रुपये का भी पेमेंट कर देते हो तो आपको पाँच सौ रुपये से लेकर हज़ार रुपये तक का कैशबैक मिल जाएगा। अगर आप ज़्यादा रुपये का पेमेंट करते हो तो डेफिनेटली आपको हज़ार रुपये का कैशबैक मिल जाएगा, जो कि पाँच सौ रुपये से आगे का दो परसेंट के हिसाब से आपको कैशबैक मिलता है। पाँच सौ रुपये तो आपको डेफिनेटली मिलने ही वाले हैं। तो अभी तक आपने Cred app को इंस्टॉल नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ से Cred app को इंस्टॉल करके जल्दी से यहाँ पे पेमेंट कर दीजिए ताकि आपको पाँच सौ रुपये से लेकर हज़ार रुपये का कैशबैक मिल जाए। अब बात कर लेते हैं दूसरी प्रॉब्लम के बारे में, जो कि हम अगर Amazon Pay Later को एक्टिवेट करते हैं जो कि हमें फेस करनी पड़ सकती है। अगर आपने हमारा पिछला वीडियो देखा होगा तो उसमें मैंने आपको पूरा बताया था कि आप Amazon Pay Later का मैनुअली कैसे पेमेंट कर सकते हैं। अगर आप ऑटो रीपेमेंट नहीं चाहते हो और मैन्युअली पेमेंट करना चाहो तो कैसे कर सकते हैं, क्योंकि मेरे वीडियोज में बहुत सारे कमेंट आ रखे थे कि हमारा पेमेंट नहीं हुआ है और ड्यू अमाउंट, हमारा जो अमाउंट है वो ड्यू हो गया है। तो मैंने बता दिया कि आप मैन्युअली कैसे पेमेंट कर सकते हैं। और आपने देखा होगा कि मैंने मैन्युअली पेमेंट किया था, वो पूरा करंट आउटस्टैंडिंग किया था, ना कि जो ड्यू अमाउंट था वो पेमेंट किया था। मैंने पूरा करंट आउटस्टैंडिंग यहाँ पे पेमेंट कर दिया था, जो कि पैंसठ सौ इक्कीस रुपये हो गए। और उसके बाद मेरी जो जो टोटल ड्यू अमाउंट था वो यहाँ पे जीरो हो गया है और यहाँ पे पच्चीस हज़ार लिमिट शो कर रहा था। उसके बाद भी जैसे कि आपने यहाँ पे पेमेंट कर दिया तो पेमेंट जब सारा कर ही दिया तो कोई पेमेंट यहाँ से डेबिट नहीं होना चाहिए। फिर भी मेरा जो अपकमिंग ड्यू अमाउंट था वो यहाँ से कट गया है, वो भी मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ, ऐसी गलती नहीं होनी चाहिए। फिर भी यहाँ से हमारा जो अपकमिंग ड्यू अमाउंट है वो कट गया, तो मैं आपको कुछ स्क्रीनशॉट दिखा देता हूँ। तो पहले तो आप ये देख सकते हो, अगर हम आपने हमारा पिछला वीडियो नहीं देखा जिसमें मैंने इसके रीपेमेंट के बारे में बताया था, तो आप अपकमिंग ड्यू अमाउंट देख सकते हो सात सौ चौरानवे और नीचे मैंने यहाँ पे पूरा आउटस्टैंडिंग ही पे कर दिया था पैंसठ सौ इक्कीस रुपये। फिर भी आप यहाँ पे देख सकते हो पाँच जुलाई को जो ऑटो डेबिट होता है उसके अंदर मेरे सात सौ चौरानवे रुपये भी यहाँ पे डेबिट हो गए। जब हमने सारा पेमेंट ही कर दिया तो यहाँ पे ये सात सौ चौरानवे फिर से डेबिट नहीं होना चाहिए, तो ये भी सबसे बड़ी ये गलती है। फिर ये गलती तो हुई, वो भी अच्छी बात है, अभी तक ये पेमेंट यहाँ पे अपडेट नहीं हुआ है मेरे Amazon Pay Later में। तो आपने मेरे बैंक की पासबुक का स्क्रीनशॉट देखा होगा, उसमें मेरे सात सौ चौरानवे रुपये भी डेबिट हो गए। उसके बाद आप रीपेमेंट में देख सकते हो, रीपेमेंट में ओनली जो पैंसठ सौ इक्कीस रुपये मैंने चार तारीख को पेमेंट किया था वो यहाँ पे शो कर रखा है। अदर जो मेरा ऑटो डेबिट हो गया बेवजह ही वो यहाँ पे अपडेट नहीं हुआ। उसके लिए मैंने कस्टमर केयर को कॉल किया तो amazon के कस्टमर केयर वाले बोलते हैं कि आप I D F C bank वालों से संपर्क करो, क्योंकि जो लोन अमाउंट आपको यहाँ पे मिला है पे लेटर की लिमिट वो इनकी तरफ से मिला है, तो वही सोल्यूशन करेंगे। तो मैंने I D F C first bank को भी कॉल किया तो वो बोल रहे हैं कि amazon वाले करेंगे। इस प्रकार दोनों तरफ से कोई भी यहाँ पे सही से जानकारी नहीं देता है। फिर, फिर मैंने amazon वालों को फिर से कॉल किया तो वो बोल रहे हैं कि हम यहाँ से आपकी कंप्लेंट लगा देते हैं, तीन से पाँच दिन के अंदर आपका ये सॉल्यूशन हो जाएगा। फिर भी ये गलत बात है, अगर हमने टोटल पेमेंट कर ही दिया है तो फिर से पेमेंट कटने का क्या फ़ायदा है। अब आप देख सकते हो मेरे Amazon Pay Later यूज़ करने के बाद मेरे को ये ये प्रॉब्लम हुई। अगर आप भी Amazon Pay Later यूज़ करना चाहते हो तो आपके साथ भी ऐसा कुछ हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। अमाउंट दो बार कट गया तो वो कहीं ना कहीं सॉल्यूशन हो जाएगा, बट आपका क्रेडिट स्कोर इतना ज़्यादा डाउन हो जाएगा तो उसके लिए आपको सोच लेना है। अगर चाहते हो कि हो जाए तो आप Amazon Pay Later को यूज़ कर सकते हो।
और अगर आपने ऑलरेडी Amazon Pay Later को एक्टिवेट कर लिया है या फिर ये वीडियो देखने के बाद भी एक्टिवेट कर लिया है तो कमेंट करके ये ज़रूर बताना कि आपका क्रेडिट स्कोर कितना ज़्यादा डाउन हुआ है। और अगर ऑलरेडी एक्टिवेट कर लिया है तो आपको मैनुअली पेमेंट नहीं करना है, जो ऑटो रीपेमेंट होता है उसी को होने देना है, क्योंकि कई बार यहाँ पे दो बार भी अमाउंट कट जाता है, जैसा कि मेरा यहाँ पे दो बार अमाउंट डेबिट हो गया। सो गाइज मैंने पूरा आपको डिटेल के साथ बता दिया है कि अगर आप भी Amazon Pay Later यूज़ करते हो तो आपको इस प्रकार कुछ प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपको यूजफुल लगा होगा। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को जरूर से लाइक करना, साथ में इस वीडियो को अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ जरूर से शेयर करना, अगर वो भी Amazon Pay Later को एक्टिवेट करते हैं तो उनको भी ये प्रॉब्लम ना हो। और अगर आपको हमसे कुछ पूछना है या फिर किसी टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हो। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को पे प्रेस कर देना, ताकि जब भी वीडियो डालूँ आपको नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।